Welcome back friends, स्वागत है आपका। आज SUPER-50 क्लास जो आपकी साइंस स्पेशल क्लास होती है उसमें आपका स्वागत है। तो गाइस यह इंपॉर्टेंट जो सेशन है आप सभी विद्यार्थियों के लिए है और इसमें क्या करना है, आपको सिंपली सेशन को शेयर करना है, अगर समझ में आता है सेशन को लाइक करना है और जो है आप अपना रिव्यू जरूर प्रदान करें, ठीक है। इसकी सेशन आपको पसंद आता है या कुछ प्रॉब्लमें आती है या जो भी हो, व्हाटएवर आपको जो भी समझ में आता है कि सेशन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग नीचे रिव्यू जरूर प्रदान करें हमारे को, ताकि हमें भी एटलीस्ट ऐसा लगे कि हम भी आपके साथ बने हुए हैं और हम भी आपको कुछ अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो अब ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं कि यदि किसी प्राणी को कार्बोहाइड्रेट से भरपूर चीज़ें खाने को दी जाती है तब भी उसके रक्त में शर्करा का सांद्रण स्थिर बने रहने की प्रवृत्ति होती है। इसका कारण यह है कि प्राणियों में मामले में, ठीक है, प्राणियों के मामले में आमाशय में, आमाशय के हार्मोन्स ऐसी परिस्थिति उत्पन्न करते हैं या फिर, आ, जो है पीयूष ग्रंथि के हार्मोन्स उपापचयी प्रक्रम को नियंत्रित करते हैं, या फिर होगा आपका यकृत रक्त शर्करा को तत्काल अवशोषित कर देता है और ग्लूकोज का, आ, ऑप्शन नंबर डी है, ग्लूकोज का आत्ममलयन हो जाता है। तो राइट आंसर की बात कर ले, क्या राइट आंसर अगर आपने चूज़ किया है कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही होगा तो बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अग्नाशय के हार्मोन्स ऐसी परिस्थिति में उत्पन्न करते हैं। देखिए, और डिजीज़ के मैं क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन क्या है आपके स्क्रीन पर कि यकृत रोग आपका हेपेटाइटिस बी का कारक है, आरएनए वायरस, डीएनए वायरस, जीवाणु या फिर आपका प्लेटाहेल्मिन्थीस। तो राइट आंसर क्या होगा? Option number B, DNA virus is the right answer. Option number क्या होगा? बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। चलिएगा चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है। आपको जो है गाइस आंसर तो एक ही मिलेगा, बस क्वेश्चन का पैटर्न अलग-अलग प्रकार से प्रोवाइड किया गया है, प्रोटोजोआ, वायरस, बैक्टीरिया या इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिएगा इसका आंसर होगा आपका वायरस, ठीक है। और इसका नेक्स्ट जो क्वेश्चन हेपेटाइटिस बी के बारे में ही पूछा था, बट देखिए उसका जो ऑप्शन चेंज कर दिया है। तो इस तरीके घुमा कर भी आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर हर पैटर्न पर आपको क्वेश्चन अवेलेबल है। निम्नलिखित रोगों में से एक जो पानी के प्रदूषण की वजह से नहीं है, पानी के प्रदूषण की वजह से नहीं होता है तो आपका पोलियो, हेपेटाइटिस बी, हैजा या फिर टाइफाइड। तो क्या आपका ऑप्शन नंबर बी आपने किया है क्या? Option number B hepatitis B is the right answer. क्या होगा? हेपेटाइटिस बी अगर आपने प्रयास किया है तो बिल्कुल सत्य प्रयास किया है।
चलते हैं गाइस आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य का शरीर सीधा प्रभावित होने वाला अंग है। मतलब जो है आपका हेपेटाइटिस जो रोग होता है, इससे मनुष्य का कौन सा अंग प्रभावित होता है? फेफड़े, लीवर, हृदय या फिर मस्तिष्क। तो क्या आंसर होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। क्या होगा आपका? Liver is the right answer. क्या चलिए चलते आगे। निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक वायरस रोग होता है? तो वायरस रोग के बारे में आपको बताया है, मलेरिया, डिप्थीरिया, हैजा या फिर आपका होगा, चलिए मलेरिया, डिप्थीरिया, हैजा, हेपेटाइटिस। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? Hepatitis is a right answer होगा। चलिएगा चलते हैं स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। इसे समझते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ध्यान देना है कि एड्स का संचरण होता है लैंगिक संभोग से या रक्तता धारण से, मच्छरों और अन्य रक्त चूसक कीटों से या फिर आपका अपराह संपर्क से। चलेगा देखिएगा राइट आंसर की बात कर ले आपका तो क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन, मतलब जो है थर्ड को छोड़कर सभी जो है यहाँ पर सत्य है। चलेगा चलते हैं आगे, अगले क्वेश्चन को देखते गए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पुनः जो है कथन दिए हुए हैं, आपको क्या करना है, इन पर विचार करना है। डेंगू है, मच्छरों द्वारा संचारित प्रोटोजोआ रोग, या और दिया है आपका प्रत्यक्ष प्रत्यक नेत्र गुहा पीड़ा डेंगू का लक्षण नहीं, त्वचा पित्त पित्ती का तथा नाक से रक्तदाब डेंगू के कुछ लक्षण हैं। तो क्या आंसर होगा? थर्ड होगा, first second second first third होगा। तो केवल और केवल जो है सत्य होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, आ, आ, मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट है और ऊपर से जो है थर्ड सही है। चलिए चलते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। इसमें भी सेम प्रोसीजर है कि कौन सा कथन जो है सत्य है, यही पूछा गया आपसे कि एक व्यक्ति के शरीर में दूसरे को मोनिंगो कार्क्सी का संचरण मच्छरों के काटने से होता है। सेकंड है आपका वामन तथा ग्रीवा पीड़ा मेनिंगोकॉक्सी के लक्षणों में दो लक्षण होते हैं। तो देखिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, केवल और केवल सेकंड सही होगा, ये जो है फर्स्ट जो है रॉन्ग है, मतलब क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए जल्दी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि हेपेटाइटिस बी की बीमारी किस सूक्ष्म जीव से होती है? वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, मैंने आपको बताया था वायरस द्वारा होती है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? हीमोग्लोबिन की, प्लेटेहेलमिन्थिस की, शर्करा की या फिर आपका जल की। तो आंसर क्या होगा आपका? प्लेटेहेलमिन्थिस की कमी हो जाती है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि आपका H I H I N I विषाणु का प्राय समाचारों में निम्नलिखित में से किस एक बीमारी के संदर्भ में आपका उल्लेख किया जाता है? बर्ड फ्लू, एड्स, डेंगू या फिर आपका स्वाइन फ्लू। तो राइट आंसर क्या होगा? Swine flu is the right answer. क्या होगा? ऑप्शन नंबर अगर आपने डी प्रयास किया है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर चूज किया आपने। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिएगा कि आपका निम्नलिखित रोगों में से कौन सा टाइगर मच्छरों, टाइगर मच्छरों द्वारा सुचारित नहीं होता है? क्या पूछा है? नहीं होता है पूछा है। डेंगू, पित्त ज्वार, चिकनगुनिया, जापानी होगा। तो देखिएगा आपका बिल्कुल जापानी एनसेफलाइटिस इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल बेटर आंसर है आपका। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो आपसे पूछा है कि एच आई वी एड्स द्वारा होने वाला रोग क्या है? तो ये तो एड्स है, ठीक है, एच आई वी तो एच आई वी एड्स आपको पता है ऑलरेडी। चलिए चलते हैं अब आगे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि आपका एड्स निम्न में से किस रोग का संक्षिप्त रूप है? इक्वाइनो इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम किस ऑप्शन में भैया? ठीक है, acquired immuno deficiency syndrome option number जो है आपका सी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। चलिए चलते हैं अब आगे। जॉन साल्क किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? हैजे का टीका, चेचक का टीका, पोलियो का टीका, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो आपको पता है कि पोलियो के टीके, टीके के लिए जॉन साल्क को जाना जाता है। नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना है कि चेचक के टीके के रूप के लिए किसे जाना जाता है, उसका नाम आपको कमेंट्स करना है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्वाइन फ्लू होता है? तो स्वाइन फ्लू किसके द्वारा होता है? जीवाणु द्वारा, विषाणु द्वारा, फफूंद द्वारा, फीताकृमि द्वारा। क्या आंसर होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है कि यह विषाणु द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? B is the right answer. चलते हैं आगे, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू विषाणु है? क्या है? कौन सा जो है आपका बर्ड फ्लू विषाणु है? N N H five N five H one. तो क्या होगा राइट आंसर बता दो आपको, ऑप्शन नंबर डी आपका एच फाइव एन वन, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर जो है आपका five, option number D is the right answer, ठीक है। आपका एच फाइव एन वन इसका बिल्कुल सही आंसर है। देखिएगा आगे देखते क्या है कि पशुओं को मानव रियासी क्षेत्र से दूर रखना किसकी उन्मूलन को सहायक है, मतलब किसके उन्मूलन के लिए सहायक है? जापानी एन्सेफेलाइटिस के, मलेरिया के, या फिर आपका फिल पाव के, या फिर आपका पोलियो के। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। डेंगू बुखार का संचरण होता है घरेलू मक्खी से, मच्छर से, तिलचट से, या आपका पशु पशु से। तो ऑप्शन नंबर बी मच्छरों द्वारा होता है। डेंगू तो मच्छर द्वारा, मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से होता है। खसरा की बीमारी जो होती है आपका कवक द्वारा, वायरस द्वारा, ठीक है, या जो है आपका जीवाणु, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो ये आपका खसरा जो होता है आपका क्या वायरस से होता है क्या? ऑप्शन नंबर क्या होगा आपका बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि आपका इन्फ्लुएंजा रोग खालिस्तान मतलब खालिस्तान होता है, वो किससे होता है? कवक द्वारा, विषाणु द्वारा, शैवाल द्वारा, या फिर आपका जीवाणु द्वारा होता है। तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी आपका वायरस द्वारा ही होता है। विषाणु इवानोवस्की जो है इसके खोज करता थे, किसके? वायरस के। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है क्या कि निम्न आ, सभी बीमारियों के कारण वायरस होता है। तो इन्फ्लुएंजा अभी आपने क्या लगाया क्या, और ये क्या गलत था क्या? बिल्कुल, ये देखा आपका आर्द्र ज्वार इज राइट आंसर, ठीक है, वायरस के द्वारा होता है, आर्द्र ज्वार होता है। चलिए ओके, इन्फ्लुएंजा रोग होता है तो ये भी आपका इन्फ्लुएंजा होगा वायरस के द्वारा। एक रोग आ, आ, क्या है पूछा है, वायरस होता है सिवाय एक रोग। अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ पर पूछा गया था इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है, पोलियो वायरस से होता है, और आपका गलसुआ ये भी वायरस से होता है, एक रोग छोड़ के, मतलब आपका अंतर्ज्वार जो है आपका ये बैक्टीरिया से होता है। अच्छा, ये क्वेश्चन पूछा था आपसे कि कौन सा जो है वायरस से नहीं होता है। चलिए देखिएगा एड्स का कारण क्या है? प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस, तो वायरस इज राइट आंसर, ये तो आपको ऑलमोस्ट पता है। पोलियो का कारण क्या होता है? तो देखिएगा वायरस ही होता है। पोलियो का भी कारण क्या होता है? आपका वायरस ही होता है। निम्नलिखित में से किस रोग का प्रतिजीवी द्वारा निदान नहीं किया जा सकता? टिटनेस, क्षय रोग, खसरा या फिर आपका कालरा। तो इस रोग में क्या आंसर होगा आपका? ऑप्शन नंबर जो है आपका आ, क्या है पूछा है, प्रतिजीवी द्वारा क्या होता है, निदान नहीं किया जाता, नहीं किया जा सकता है। तो इसका आंसर क्या आप सभी का ऑप्शन नंबर बी होगा क्या? तो B is the right answer होगा, अगर आपने बी कर रखा है तो चलेगा। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि आपका स्वा श्वास नाल से संबंधित बीमारी सही है। आपका कोलाइन होगा, बेरी बेरी होगा, आर्थराइटिस होगा या फिर आपका इन्फ्लुएंजा होगा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? इन्फ्लुएंजा इज राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चलिए चलते हैं अब आगे। एड्स क्या पूछा है? एड्स के लिए निम्न एड्स इस एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा क्या है? मा, माइकोनाजोल या फिर आपका क्या दिया है? और चलिए देखिए जो है आपका यहाँ पर दिया है जीडो उडू, तो यही बिल्कुल इसका सही आंसर होगा। क्या होगा? एजिडोथाइमिडीन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी चलेगा। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि पीला बुखार, क्या पूछा आपसे कि पीला बुखार निम्नलिखित के द्वारा फैलता है, जल के द्वारा, वायु के द्वारा, घरेलू मक्खी द्वारा या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। किसके द्वारा फैलता है? तो option number C right answer होगा, घरेलू मक्खी के द्वारा। किसके द्वारा फैलता है यह? घरेलू मक्खी के द्वारा फैलता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी राइट आंसर है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा कीट के काटने से होता है। तो कीट के काटने से कौन सा जो होता है रोग होता है? डेंगू होगा, स्कर्वी होगा, न्यूमोनिया होगा या फिर आपका दमा होगा। तो option number A is the right answer. क्या होगा? Dengue is the right answer, ठीक है ना। क्या होगा? डेंगू आपका करेक्ट आंसर होगा। देखिए चलते अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है इस पर देखते हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस युग्मक की बीमारियों का कारण विषाणु होता है? आपका पोलियो और बर्ड फ्लू, मलेरिया और पोलियो, पोलियो और तपेदिक, तपेदिक और इन्फ्लुएंजा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Option number A is right answer. अगर आपने पोलियो और आपका बर्ड फ्लू किया है तो आपका बिल्कुल सही आंसर है। देखिएगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आपका कि अर्गाटाइड उपभोग से होता है, विगिल, विगलित होती है वनस्पतियाँ, संदूषित अंत, अंत के, संदूषित जल के, या फिर आपका होगा पकाए हुए बासी खाद के। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी ही राइट आंसर होगा। क्या होगा? संदूषित जो है जल द्वारा, अन्न द्वारा होता है। चलेगा आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कि विश्व के कुछ भागों में विद्यमान महामारी पशुओं का फूड एंड माउथ रोग होता है। तो फूड एंड माउथ रोग क्या होता है? फंगस के कारण होता है, जीवाणु के कारण होता है, प्रोटोजोआ के कारण होता है, या फिर आपका विषाणु के कारण होता है। तो ये किसके कारण होता है? तो ये ध्यान रखना, ये विषाणु के कारण होता है। चलेगा आगे देखते हैं क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपके स्क्रीन पर देख लेते हैं हम लोग। चलिए इसे कर लेते हैं। क्या पूछा गया आपको कि निम्नलिखित में से किस रोग को एंटीबायोटिक द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता? क्या पूछा है कि एंटीबायोटिक द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता। आपका टीटनेस होगा, कुष्ठ होगा, या फिर आपका खसरा होगा, या फिर हैजा होगा। तो राइट आंसर क्या होगा गाइस? आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या होगा? खसरे द्वारा, खसरे को हम लोग क्या कहते हैं? एंटीबायोटिक द्वारा ठीक नहीं कर सकते हैं। आगे देखिए, डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है तथा दूसरे मनुष्य में पहुंचता है। बैक्टीरिया और मादा क्यूलेक्स मच्छर द्वारा, वायरस और मादा एंडीज मच्छर द्वारा, फंगस और मादा एंडीज मच्छर द्वारा, प्रोटोजोआ और मादा एनाफिलीज मच्छर द्वारा। तो क्या होगा गाइस? ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट है कि वायरस और मादा एंडीज मच्छर द्वारा। ऑप्शन नंबर क्या होगा आपका? बी करेक्ट है। चलेगा चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस सेट में सारी विषाणु जनित बीमारियां हैं? तो मम्स रेबीज है या होगा, या फिर आपका हर्पीज होगा, तपेदिक हर्पीज रेबीज होगा, कैंसर तपेदिक, या आपका पोलियो होगा, छोटी माता कैंसर और आपका तपेदिक होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही इसका राइट आंसर है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या होगा? A is right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं कि आपका एच आई वी एड्स रोग नहीं होता है बिना उबली सुई के प्रयोग से, एच आई वी संक्रमित रक्त से, मच्छर के काटने से। तो मच्छर के काटने से अभी मैंने आपको बताया है, ऑप्शन नंबर सी है जो नहीं होता है पूछा है, ठीक है ना। तो ये है नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है।
कि एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु का उदाहरण है। तो एड्स के लिए कौन सा विषाणु होता है, यह जो आपके लिए मैं एक होमवर्क प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो इसका आपको सॉल्यूशन करके मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से बताना है, ताकि एटलीस्ट जितना बच्चा देख सकता है क्या सीख रहा है या नहीं सीख रहा है हमारी क्लास से, इसका पता हमें चलेगा। इसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके छोड़ना है। अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो गाइस अपना रिव्यू दे, दो जो है दो तीन शब्द में अपना रिव्यू जरूर दे कि सर क्लास कैसी आपको लगी, बस इतना ही हम लोग चाहते हैं। और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और जो भी स्टूडेंट गाइस हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया है, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर डेली आपको कुछ नई अपडेट प्रोवाइड की जाती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, नमस्ते।